बीजेपी नेता नुपुर शर्मा के कमेंट पर नसीरुद्दीन शाह इतना भड़क गए कि उन्होंने इस मामले पर सलमान, शाहरुख और आमिर खान को ही झंझोड़ कर रख दिया। पिछले दिनों नुपुर शर्मा ने पैगंबर मोहम्मद साहब पर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, जिसे लेकर भारत सहित दूसरे मुल्कों में इसका विरोध हो रहा है। इस मामले में कई एक्टर्स ने नुपुर की निंदा की, लेकिन शाहरुख, सलमान और आमिर ने इस पर कुछ भी नहीं कहा। अब तीनों खान्स की इसी चुप्पी को लेकर नसीरुद्दीन शाह ने सवाल खड़े कर दिए हैं। एनडीटीवी को दिए इंटरव्यू में शाह ने तीनों खान पर निशाना साधते हुए कहा, मैं उनके लिए बात नहीं कर सकता, वो जिस पोजीशन पर हैं वहां मैं नहीं हूं। मुझे लगता है कि वो शायद ज़्यादा खतरा उठा रहे होंगे, लेकिन फिर भी मुझे नहीं पता कि वो अपने ज़मीर को कैसे समझाते होंगे, लेकिन मुझे लगता है कि वो कुछ ऐसी स्थिति में हैं जहां वो बहुत कुछ खो सकते हैं। नसीरुद्दीन शाह ने शाहरुख के बेटे आर्यन खान ड्रग्स केस का उदाहरण दिया और कहा, शाहरुख के साथ जो हुआ और जिस तरह से उन्होंने इसका सामना किया वो काबिल तारीफ है। ये उत्पीड़न के अलावा कुछ नहीं था। उन्होंने अपना मुंह बंद रखा। सोनू सूद के घर पर भी छापा मारा गया। जो भी आवाज उठाता है उसे परिणाम भुगतना पड़ता है। शायद अगला शिकार मैं हूं, मुझे नहीं पता, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा। नसीरुद्दीन शाह यहीं नहीं रुके। उन्होंने द कश्मीर फाइल्स में दिखाए गए हिंदुओं के नरसंहार को ही काल्पनिक बता डाला। इसके साथ ही शाह ने उन फिल्म मेकर्स और एक्टर्स पर भी सवाल उठाए जो राष्ट्रवादी कहे जाने वाले प्रोजेक्ट्स का हिस्सा बन रहे हैं। नसीरुद्दीन शाह ऐसे ही विवादित बयानों के लिए जाने जाते हैं। फिलहाल उनके इस बयान पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।